हाय एवरीवन, तो हम लोग ये सीरीज में जिसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट होता है जब आप IITs, NITs और ट्रिपल IITs और central university, deemed university, private university, हर जगह जब अप्लाई करते हैं Assistant Professor जॉब के लिए, तो क्या-क्या रिक्वायरमेंट होता है वो हम लोग देख रहे हैं। तो इस सीरीज में नेक्स्ट पार्ट है, इस सीरीज का नेक्स्ट पार्ट है। तो यहाँ पे मुझसे जो डॉक्यूमेंट मांगा था तो वो सारा डॉक्यूमेंट में नेक्स्ट पार्ट अभी देख रहे हैं। तो इसमें मुझसे मांगा था, ये मिसलेनियस टाइप है, तो यहाँ पे एक मांगा था, एक जगह मैंने कहीं अप्लाई किया था एकेडमिक आउटरीच एक्टिविटी, जो अभी आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, academic outreach activity during last 4 years. क्या एकेडमिक आउटरीच एक्टिविटी है? तो अगर आपका बहुत सारा आउटरीच एक्टिविटी है, जैसे कि आप हर जगह कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, चाहे कोई बाहर जाके आ, कुछ वर्कशॉप अटेंड करते हैं, वर्कशॉप कराते हैं, लेक्चर देते हैं, और ऐसा ही कुछ है। तो मेरा तो ऐसा कुछ था नहीं, तो मैंने सिर्फ ये प्रोजेक्ट सबमिट, प्रोजेक्ट रिव्यू करता था स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स के लिए इंस्पायर मानक का, तो मैंने सिर्फ यही डाल दिया था। आपको आप कुछ और है तो आप डाल सकते हैं, अच्छा से उसको लिख सकते हैं। मेरा सिर्फ यही था तो यही डाल दिया था। यहाँ से मुझे शॉर्टलिस्ट भी किया था, मैं इंटरव्यू देने नहीं गया था। मैं पहले ही बता रहा हूँ कि जब भी आप कहीं पे अप्लाई करते हैं ना, तो मेनली आपका रिसर्च प्रोफाइल आज के दौर में मायने रखता है। ये मैंने समझा है अपने एक्सपीरियंस से। रिसर्च प्रोफाइल आपका अच्छा है ना, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। फिर उसके बाद E learning and I C T based methodology adopted for teaching, ये मुझसे मांगा था ट्रिपल आई टी कर्नूल में। यहाँ पे आ, क्या बोलते हैं कि आ, क्या मेथोलॉजी आप अडॉप्ट करते हैं, सो न्यू टेक्नोलॉजी क्या क्या अडॉप्ट करते हैं। तो मैं अक्सर जो एक्स्ट्रा क्लास होता है जूम ऑनलाइन सेशन से लेता हूँ, वो मैंने बताया। फिर यहाँ पर रिसेंट स्मार्ट टीवीज है, स्मार्ट टीवीज अवेलेबल है, वाईफाई से लिंक है। सो स्टूडेंट जब क्लास में अटेंड नहीं कर सकता है तो ऑनलाइन भी अटेंड कर सकता है via live class streaming. And also मैं यूज करता हूँ एडवांस गैजेट लाइक टैबलेट से पढ़ाने के लिए, फिर मैं एनिमेशन यूज करता हूँ पढ़ाने के लिए। तो ऐसा सारा चीज़ आपको अगर कुछ extra e learning and I C T methodology adopt करते हैं teaching के लिए, तो वो मांगेगी आपसे, तो आप उसको दे दीजिएगा, क्योंकि अब नया टेक्नोलॉजी, नया दौर आ गया, यहाँ पे टेक्स्ट बुक से बच्चे नहीं पढ़ते हैं, टीचर भी नहीं पढ़ते हैं। तो यहाँ पे आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कि E-Learning बहुत ज़रूरी है, एक्टिव लर्निंग बहुत ज़रूरी है, आ, क्योंकि आ, दौर चेंज हो गया है। तो यहाँ पे आ, उसके अकॉर्डिंग आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, उसके अकॉर्डिंग एनवायरनमेंट में आपको अडॉप्ट करना पड़ेगा। अब इसके बाद आप देखते हैं एक और मुझसे मांगे थी suitability to the advertised job profile. तो अब इसमें क्या है कि ये Job Profile जो एडवर्टाइज हुआ है Assistant Professor के लिए, आप इसमें कैसे सूटेबल हैं, तो इसमें आपको लिखना है। तो आप कैसे सूटेबल भाई, तो सबसे पहले तो आपने PhD किया है और करेंटली मेरा जो बैकग्राउंड है मैं SRM University AP में बत-, पढ़ा रहा था उस समय। अ, तो ब-, क्या बोलते हैं कि ये सब मैंने बाद में मैंने ऐड करके बनाया था, बनाया हूँ ताकि जो एक्सपीरियंस्ड है वो उनके लिए, अ, ये, अ, काम दे। अ, लेकिन अगर आप, अ, प्रोफेसर नहीं थे, Assistant Professor नहीं है, कहीं पे पढ़ा नहीं रहे, तो सिर्फ आप लिख दीजिए मैं बैकग्राउंड एक्सपीरियंस एज ए PhD स्कॉलर, जहाँ से भी आप PhD कर रहे हैं। फिर Assistant Professor हैं तो Assistant Professor हैं, तो आप पहले से काम कर रहे हैं तो ये एक, अ, सूटेबिलिटी तो ऑलरेडी है आपका। फिर आपके पास PhD डिग्री है, in the last 5 years I have doing research, research कर रहे हैं, तो ये सारा चीज़ आपको जनरल स्टेटमेंट है जो डाल दीजिए। आई आपका प्रोफाइल बहुत मीट कर रहा है सारा क्राइटेरिया जो मांग रहे हैं वहाँ पे, जैसे कि रिसर्च मांग रही होगी और, अ, अ, क्या क्या, अ, एक्सपीरियंस मांग रही है, तो सारा चीज़ आपका क्राइटेरिया मैच कर रहा है, तो आप यहाँ पे लिख दीजिए data required for ideal candidate for the advertise job. And, uh, उसके बाद थोड़ा सा लिख दीजिए कि आप हाईली मोटिवेटेड हैं, रिजल्ट ओरिएंटेड है, willing to go extra mile to reach the goals and learn along the way. फिर इंथुसियास्टिक है इस फील्ड में काम करने के लिए, आपका गुड कम्युनिकेशन स्किल है, मल्टी डिसिप्लिनरी स्किल्स है, आ, जिसे आप दो, दो तीन डिसिप्लिनरी में मिल के आप काम कर सकते हैं। फिर, आ, आप ऑलरेडी, आ, वर्क कर चुके हैं, Assistant Professor में नहीं किए तो ऑलरेडी आप ऐसे IIT में और जहाँ से भी आप PhD, PhD कर रहे हैं, एन आई टी से, कहीं से भी PhD कर रहे हैं तो, अ, यूनिवर्सिटी से, तो आप वहाँ पे लिख दीजिए कि, अ, मुझे, अ, ऑलरेडी मैंने PhD स्कॉलर में वहाँ पे टीए ड्यूटी रहता है, तो उसके बारे में थोड़ा सा लिख दीजिए कि, कि आपने जब वहाँ पे टीए ड्यूटी किया तो बीटेक एमटेक को आपने पढ़ाया, उसका लैब लिया, तो ऑलरेडी इस फील्ड में आप काम कर रहे हैं, तो आपको वेल वर्स्ड है, वो क्या जॉब का रिक्वायरमेंट है, तो यहाँ पे लिख दीजिए। यहाँ पे ये Assistant Professor हटा के यहाँ पे अपना PhD के बारे में लिख दीजिए। And I look forward to contribute my skills and experience to your organization if given the opportunity. मैं शेयर कर दूंगा, आप इसको देख लीजिएगा, अपना तरीका से इसको लिख लीजिएगा। तो आपको बस बताना है कि आप क्यों सूटेबल है जो एडवर्टाइज प्रोफाइल में। तो एडवर्टाइज प्रोफाइल में क्या मांगते हैं आपसे कि Assistant Professor के लिए रिसर्च होना चाहिए, teaching होना चाहिए। तो teaching के बारे में आप लिख दीजिए कि हम PhD में मैंने ये टीए किया था, फिर आप बच्चों को वहाँ पे लैब लेते थे, ये सब में, अ, लिख दीजिए। उसके बाद आप रिसर्च किया था, पेपर मतलब कि इस एरिया में आप बहुत दिन से काम कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे थे, ये सब थोड़ा सा आप जनरल स्टेटमेंट लिख दीजिए, बस यही है। तो ये सूटेबिलिटी तो एडवर्टीजमेंट, एडवर्टाइज प्ला-, अ, प्रोफाइल। अब नेक्स्ट आता है your vision for the growth of the Institution. ये भी मुझसे मांगी थी, अ, शायद ट्रिपल आई टी डी एम, अ, कर्नूल में ही मांगा था मुझसे। तो यहाँ पे योर विजन For the growth of institute, तो ये आप यहाँ पे क्या क्लिक कर दीजिए कि आपका विजन क्या है। तो विजन में क्या है कि आप जब ज्वाइन कीजिएगा तो इंस्टीट्यूशन आजकल ग्रोथ कैसे करती है, तो इंस्टीट्यूशन ग्रोथ करने का दो ही तरीका है। तो अच्छा teaching से इंस्टीट्यूशन ग्रोथ नहीं करती है, अच्छा रिसर्च से इंस्टीट्यूशन ग्रोथ करती है। रिसर्च के लिए आप कितना फंडिंग ला सकते हैं कॉलेज के लिए, आ, कितना इंडस्ट्रियल कोलेब्रेशन कर सकते हैं कॉलेज के लिए, और आ, मतलब कि कितना कोलेब्रेशन कर सकते हैं आउटसाइड India, आउटसाइड India, कितना एम यू साइन करवा सकते हैं, मतलब अच्छा अच्छा यूनिवर्सिटी से, अच्छा अच्छा कॉलेज से, आ, और अच्छा अच्छा इंडस्ट्री से कितना एम यू साइन करवा सकते हैं। तो ये सारा चीज़ यूनिवर्सिटी को ग्रो करने में मदद करती है। तो सारा चीज़ आपको लिखना चाहिए, लेकिन मेरे पास तो उतना था नहीं, तो उतना उस समय आइडिया नहीं था। तो फिर मेरे पास था कि मेरा यूके से यूनिवर्सिटी ऑफ एडिनबर्ग से मैं कोलेबरेट कर सकता हूँ, मैं करेंटली प्रोजेक्ट कर रहा हूँ, मैं दो डी एस टी प्रोजेक्ट किया है, वेटिंग फॉर अप्रूवल। तो इसको ना लिख के और अच्छा से लिख सकते हैं कि आप इंडस्ट्री कोलेब्रेशन कर सकते हैं, एम यू सबके साथ कर सकते हैं। फिर आप स्पेसिफिक एरिया में बहुत इनोवेटिव रिसर्च कर सकते हैं, जैसे इंस्टीट्यूट का नाम होगा, फिर आप फंड लेके आएंगे, गवर्नमेंट फंड लेके आएंगे। तो ये सारा विजन है आपका ग्रोथ करने, मतलब कि for growth of the institute ये आपका विजन है। फिर आपका स्किल्स ये सब को ग्रो करने में बहुत मदद करेगा। आपके अंदर एक भूख है, भूख मतलब आप थ्राइव है, मतलब थ्रस्ट है आपके अंदर कि आप इस फील्ड में एक्सेल करना चाहते हैं, तो ऐसा ऐसा जनरल स्टेटमेंट लिख दीजिए। तो जितना ज़्यादा कोलेब्रेशन इंडस्ट्री और गवर्नमेंट फंडेड रिसर्च, मतलब फंडिंग जितना ज़्यादा लेके आप आइए, क्योंकि फ़ायदा इसी से कॉलेज को होता है। जितना ज़्यादा फंडिंग लेके आइएगा, जितना ज़्यादा पब्लिकेशन कीजिएगा, उससे कॉलेज का नाम होता है, उससे कॉलेज का रेपुटेशन बढ़ता है। आपके अच्छे teaching से कॉलेज का रेपुटेशन नहीं बढ़ता है। तो आपको उस, उस, उस वे में थिंक करके विजन के बारे में लिखना है। तो ये तो था विजन। इसमें बहुत अच्छा से मैंने लिखा नहीं था, उस समय अप्लाई किया था तो उस समय उतना मन नहीं करता था, तो लिखा नहीं था, लेकिन मैंने जो बताया वो सारा चीज़ आप इसको ऐड कर दीजिए। ऐसे तो मैं इसको शेयर कर दूंगा, आप इसको ऐड कर दीजिएगा। जितना ज़्यादा कोलेब्रेशन दिखाइए, पेपर पब्लिकेशन दिखाइए, उसके बाद जितना फंडिंग दिखाइए, तो इससे ग्रोजन कॉलेज को ग्रो करने में फ़ायदा होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी और डॉक्यूमेंट्स के साथ, जो रिक्वायरमेंट होता है Assistant Professor के लिए। तब तक के लिए थैंक यू।